इधर नागपुर में बागेश्वर धाम के प्रमुख धीरेन्द्र शास्त्री पर श्याम मानव ने सवाल क्या उठाए, देश भर में बवाल मच गया। लेकिन जिस नागपुर शहर में धीरेन्द्र शास्त्री पर सवाल उठाए गए, उसी नागपुर के लोग धीरेन्द्र शास्त्री पर लगाए आरोपों से सहमत नहीं हैं। छतरपुर के bageshwar dham पहुंचे नागपुर के श्रद्धालुओं से बंसल न्यूज ने बातचीत की, जिसमें उन्होंने कहा कि अगर धीरेन्द्र शास्त्री के प्रभाव से कोई बुरी आदत छोड़ रहा है और सनातन धर्म के रास्ते पर चल रहा है तो किसी को कोई तकलीफ नहीं होना चाहिए। नागपुर के इन श्रद्धालुओं से बातचीत की बंसल न्यूज संवाददाता अमित सोनी ने।
एक तरफ नागपुर पुलिस से क्लीन चिट मिलने के बाद लगातार, जैसा कि इससे पहले भी bageshwar dham में लगातार भीड़ बढ़ती रही है, लगातार श्रद्धालु भक्त यहाँ पहुँचते रहे हैं। फिर एक बार आज क्लीन चिट है, आज कोई विशेष मौका है क्योंकि आज नागपुर पुलिस ने क्लीन चिट दी है। कुछ नागपुर के स्थानीय लोग भी हमारे साथ हैं, उनसे पूछते हैं कब से आप यहाँ पे आ रहे हैं bageshwar dham और यहाँ आके कैसा फील कर रहे हैं, क्या महसूस करते हैं आप यहाँ आके?
देखिए, ये मेरा यहाँ पर दूसरा चक्कर है। पहली बार एक बार और आ चुका हूँ मैं, और जिस तरीके के क्रांतिकारी परिवर्तन इस क्षेत्र में हुए हैं, ना सिर्फ धार्मिक उन्नति हुई है बल्कि व्यावसायिक उन्नति भी हुई है, जो यहाँ के प्रदेश के लिए बहुत अच्छी बात है। और रहा सवाल कि हिंदुत्व की बात जो महाराज जी ने कही है, मेरे हिसाब से ये होना चाहिए। थोड़ी जो कंट्रोवर्सी नागपुर में हुई थी इस समय, मैं उनको यही जवाब देना चाहता हूँ आपके चैनल के माध्यम से कि देखिए, जब कोई किसी विशिष्ट धर्म के तरफ आदमी बढ़ता है तो किसके पेट में तकलीफ होती है। बाबा जी ने खुद यहाँ किसी को बुलाया नहीं है, लोग अपनी मर्जी से आ रहे हैं, कोई यहाँ पे शुल्क नहीं लिया जा रहा। अभी मुझे जानकारी मिली यहाँ पर कि लोग यहाँ आते हैं तो नशा भी उन लोगों का छूट रहा है। तो अगर ये धर्म के लिए अच्छी बात है, राष्ट्र की उन्नति के लिए है, तो मेरे ख्याल से इसमें किसी को कोई परहेज नहीं होना चाहिए।
एफआईआर हुई थी, नागपुर से ही शिकायत हुई थी, आज नागपुर पुलिस ने ही क्लीन चिट दे क्लीन चिट दे दी है और आप भी नागपुर से हैं।
बहुत अच्छी बात है अपने सब लोगों के लिए कि इतना अच्छा संदेश जा रहा है कि महाराज जी आज क्लीन चिट दे, दे दिए, इसलिए सबको आस्था और बढ़ गई महाराज जी के प्रति। और यहाँ आने से बहुत लोगों को बहुत फ़ायदा हो रहा है, बहुत शांति मिल रही है।
तो आप यहाँ धर्मस्थली आए हैं, एक जगह आए हैं bageshwar dham, क्या सोचा है आपने, क्या अंदर फीलिंग्स है, क्या आपके दिमाग में चल रहा है, कैसा लगा आज आपको मिल के, देख के, सुन के?
देखो, हम लोग तो श्रद्धा की बात मानते हैं, हम लोगों को मम्मी पापा बोलते हैं तो हम लोग तो मान लेते हैं और हम आते हैं तो हम लोगों को बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पे कल्चरली बहुत अच्छा लगता है और फेस्टिव सीज़न भी है अभी और बाकी सब मतलब यहाँ पे हम लोगों को अपने ट्रेडिशन के बारे में पता चलता है तो अच्छा लगता है देखने में।
तो जहाँ एक और बच्चे हैं, बुजुर्ग हैं, तमाम जो लोग हैं, साथ में युवा भी प्रेरित हो रहे हैं, यानी जो टीनेजर्स हैं, जो आने वाला देश का भविष्य है, वो भी धर्म के प्रति जो है आगे बढ़ रहा है, धर्म के प्रति सोच रहा है कि हमें अपने धर्म से जुड़ना चाहिए। जैसा कि bageshwar dham का एक साफ मैसेज आता है, हिंदू भारत, यानी हिंदू भारत की जो कल्पना सोच रहे हैं, तो संभवतः इस तरह के जो बच्चे जब आगे आएंगे तभी ये कल्पना जो है पूरी होगी। कैमरामैन सुरेंद्र पटेल के साथ अमित सोनी, bageshwar dham, छतरपुर।